हो जाते हैं चावल और रोटी का इस्तेमाल ज़्यादा करने से। मैं हर महीने में आठ से बारह या दस दिन जो है रोटी और चावल का इस्तेमाल करता हूँ और ज़्यादा जो क्वांटिटी है मेरी चिकन पे होती है। इनको अस्सलाम फ्रेंड्स, मेरा नाम आमिर है और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर मेरा चैनल danishpets. तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे डॉग्स को, यानी कि जो हमारे घर में पेट है, चाहे सिक्स मंथ से जो ऊपर के डॉग हैं, आज हम बात करेंगे उनके लिए। तो रोटी डॉग के लिए रोटी ज़्यादा बेहतर है या चावल? तो याद रखें चावल और रोटी एक जैसा ही काम करती है आपके डॉग के लिए। जब आप चाहे उसे चावल खिलाएं, चाहे चाहे आप उसे रोटी खिलाएं, इन दोनों चीज़ों से बेसिकली डॉग को मिलता है कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट जो है इससे ज़्यादा होना डॉग में नुकसानदेह है और कार्बोहाइड्रेट कितनी डॉग्स को ज़रूरत है इस चीज़ का हमें डॉक्टर बताते हैं, लेकिन सम टाइम हम उनकी बात को अनसुना कर देते हैं। और चावल रोटी देने से डॉग को फ़ायदा क्या है और नुकसान क्या है। तो याद रखें फ्रेंड्स, राइस हो या रोटी हो, ज़्यादा देने से नुकसान है और कम देने से फ़ायदा है। तो अब हमें क्वांटिटी कितनी देनी चाहिए राइस की या रोटी की? तो इस ज़रूरी ये है कि हमें ये पता होना चाहिए कि हमने अपने डॉग को रोटी या चावल कितनी देनी चाहिए जिसमें उसको नुकसान ना हो। तो बात करते हैं कि नुकसान क्या हो सकता है। रोटी और चावल देने से नुकसान ये हो सकता है कि वक्त से पहले ही आपकी डॉग की आईसेट पे अफेक्ट हो सकता है, डॉग के हेयर्स पे अफेक्ट हो सकता है, डॉग की स्किन पे जो है असर हो सकता है, स्किन डेड हो सकती है। स्किन डेड होगी तो उसके बालों में शाइन नहीं होगी और उसके बाल जल्दी से झड़ जाएंगे। तो हमें जो बेसिकली चावल और रोटी से जो मिलता है वो मिलती है कार्बोहाइड्रेट मिलती है। तो कार्बोहाइड्रेट जो है उसकी क्वांटिटी कम होनी चाहिए। चिकन से, एग से, ज़्यादातर चिकन से, मेन तो है चिकन मीट जो भी है, मीट से हमारे डॉग्स को मिलता है प्रोटीन, और प्रोटीन इसी तरह इंसानों को भी प्रोटीन मिलता है चिकन से या फिश से, और इसी तरह रोटी या चावल से भी जो है हमें कार्बो कार्बोहाइड्रेट मिलती है। तो बेसिक क्या होता है, हमने क्या करना है, अपने डॉग्स को चावल और रोटी देनी है, लेकिन कितनी देनी है उसकी क्वांटिटी को हमने कम करना है। तो कुछ लोग क्या करते हैं, डेली अपने डॉग्स को चावल, चिकन, ये दो चीज़ें देते हैं। मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूं तो मैं क्या करता हूँ, सात दिन में, वीक में, यानी कि मुझे इन चीज़ों का नॉलेज है जिसकी वजह से मैं अपने डॉग्स को हर टाइम एक सा खाना नहीं देता। मिसाल के तौर पे मुझे अपने डॉग्स को अगर चावल देने हैं तो मैं क्या करता हूँ कि तीन दिन अपने डॉग्स को चिकन चावल दिया और उसके बाद, अब इसमें आ, किसी भी मौसम की बात नहीं हो रही है, ठीक है, गर्मियों में तो मैं अपने डॉग्स को रोटी और चावल बिल्कुल नहीं देता। ये बात मैं कर रहा हूँ सर्दियों की बात कर रहा हूँ, या फिर सिर्फ आप 12 महीने में तीन महीनों को निकाल दें जिसमें है जून, जुलाई, अगस्त। तो अप्रैल के मिड में ही मैं अपने डॉग्स की डाइट को चेंज कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, चेंज करने से फ़ायदा ये होता है कि डॉग्स मेरा उसको हेयर फॉल जो है, उसको शेड जो है वो इतना ज़्यादा नहीं करेगा, करेगा ज़रूर क्योंकि इस सीज़न में डॉग शेड करते हैं। और मोस्टली लोगों का ये ये वीडियो बनाने की वजह यह है कि मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जिन्होंने कहा कि हमारा लॉन्ग हेयर डॉग है, हम अच्छा महंगा शैम्पू इस्तेमाल करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन उसने सीज़न से पहले ही शेड करना शुरू कर दिया। उसके बाल इस तरह से गिरना स्टार्ट हुए हैं कि जैसे लग, जैसे लाइक अभी वो इस तरह से लग रहा है कि जैसे उसको ट्रिम कर दिया गया, तो उसे गंजा कर दिया गया। तो ये ऐसा क्यों हुआ? तो वो डाइट का ही है। जब आप अपने डॉग्स को रोटी चावल ज़्यादा देंगे तो आपके डॉग्स पे बालों पे असर होगा, उसकी स्किन पे असर होगा, और प्लस उसकी आंखों में जो रोशनी होनी चाहिए, जो चमक होनी चाहिए, वो चमक नहीं रहेगी। इसलिए अब मैं अपने एक्सपीरियंस से बात करता हूँ कि मैं अपने डॉग्स को रोटी का इस्तेमाल करवाता हूँ महीने में सात से बारह दिन। अगर मैंने इस वीक में अपने डॉग को गर्मियों को छोड़कर, गर्मियों में बिल्कुल रोटी नहीं देनी, गर्मियों में बिल्कुल आपने राइस नहीं देने, गर्मियों में क्या डाइट देनी है उसका वीडियो मैं दे चुका हुआ हूँ। और उसके बाद फ्रेंड्स आपने क्या करना है, आपने रोटी अगर आपने देनी है तो आप रोटी की क्वांटिटी कम करें, और रोटी भी अगर आप दें तो वाइट आटे की रोटी बिल्कुल ना दें, प्योर देसी आटे की रोटी दें। और रोटी आपने कितनी देनी है, अगर आपका डॉग जो है वो एक साल से ऊपर है तो आपने उसे नॉर्मल एक जो चपाती होती है, एक रोटी को आपने उसको चिकन में ऐड कर दें या दही में ऐड कर दें, आप वो दे सकते हैं। और कोशिश करें एक दिन रोटी दी है, दूसरे दिन आप उसको राइस दे दें, तीसरे दिन फिर आप रोटी दे दें। बाकी के वीक के जो छः दिन, बाकी सात दिन में चार दिन आप साइड पे कर लें, बाकी के जो तीन से चार दिन जो है आप उसे सिर्फ चिकन दें। चिकन में अगर सर्दियां हैं तो चिकन में आप बॉयल एग ऐड कर सकते हैं और उसको यखनी वाला दें। और सब्जियों में सर्दियों में आप गाजर का इस्तेमाल करें और उसके बाद कद्दू का इस्तेमाल करें, टिंडे का इस्तेमाल करें, हलवा कद्दू का इस्तेमाल करें। ये चार चीज़ें। और स्वीट स्वीट पोटैटो जो है, जिसे हम उर्दू में शकरकंदी कहते हैं, उसका इस्तेमाल करें। सर्दियों में सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करें। तीन दिन आप या तो रोटी दे दें या चावल दे दें। उससे क्या होगा, आपके डॉग्स के हेयर गर्मियों में हेयर जो है वो तकरीबन कम शेड करेगा। वो भी जो उसके नया नया जो उसने कोट लेकर आना है, नया हेयर जो लेकर आना है, उसमें जो है ये अपना कम करेगा, शेड करेगा और ज़्यादा इसके जो हेयर हैं लाइक जैसे वो गुच्छे बन जाते।